नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी मैथ्स फैमिली में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम इस वीडियो में त्रिकोणमिति यानी trigonometry से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लगाने वाले हैं। सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आई हुई क्वेश्चन और बहुत बार रिपीट हुई हुई क्वेश्चन भी हम इस वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने identities के जो trigonometry के जो identities होते हैं, इंपॉर्टेंट identities होते हैं, उसका वीडियो अभी तक आपने नहीं देखा तो पहले उसको देखिए, क्योंकि इस वीडियो में उसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला है। ठीक है, और एक बात, आप क्या कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे क्या हो हर रोज़ आपको इस तरह का जो वीडियो है, ट्रिकी जो मेथड से रिलेटेड वीडियो है, वो आपको टाइम बाय टाइम मिलता रहेगा। हर रोज़ मैं इस तरह का वीडियो अपलोड करता ही हूँ। ठीक है, चलिए देखते हैं कि आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। देखिए पहला क्वेश्चन बोला है कि x equal to zero हो तो cos x plus x square by twenty two का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा। ठीक है, क्वेश्चन आपको समझ में आई होंगी। देखिए x का वैल्यू जीरो दे दिया है और आपसे पूछ दिया है, क्या पूछा है आपसे, पूछा है कि cos, ठीक है, cos x plus क्या x square by twenty two का वैल्यू क्या होगा। X का वैल्यू आपको पता है, x का वैल्यू गिवन है, वो क्या है, जीरो है। ठीक है, x का वैल्यू क्या है, जीरो है। तो बस x के जगह पे आप जीरो रख दीजिए, तो देखिए आपका वैल्यू क्या आता है, तो यहाँ पर आ जाएगा cos, ठीक है, जीरो प्लस, ठीक है, cos zero plus x square मतलब जीरो के square equal to zero by twenty two. तो एग्जैक्टली क्या आया आपका cos जीरो। ठीक है, तो अब बताइए cos जीरो किसका वैल्यू होगा, तो cos जीरो डिग्री किसका वैल्यू हो जाएगा, तो cos zero degree equal to हो जाएगा आपका one. cos zero degree equal to क्या हो जाएगा, वन। तो जिस ऑप्शन में भी वन हो वही होगा आपका राइट आंसर। टिक कीजिए और आगे बढ़िए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। ठीक है, हमारा अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, यदि cos theta minus sine theta equal to zero हो तो क्या बोला है, यदि cos theta minus sine theta equal to zero हो तो क्या टेन थीटा का मान निकाले। टेन थीटा का वैल्यू आपसे पूछा है, दिया हुआ क्या है, बोला है कि cos थीटा, ठीक है, बोला क्या है कि cos थीटा, ठीक है, माइनस क्या sine theta, cos theta minus sine theta equal to zero दिया हुआ है और आपसे पूछ दिया है कि बताइए, तो फिर टेन थीटा का, सॉरी ये जीरो है, ठीक है, ये क्या है, जीरो है, ये जीरो होगा। ठीक है, तो sine sorry cos theta minus sine theta equal to zero दे दिया है और आपसे पूछा है कि बताइए कि टेन थीटा, ठीक है, का जो वैल्यू होगा वो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर आपको एक देखिए यहाँ पर कोई आइडेंटिटी लगाने का भी जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही कर सकते हैं इसको। कैसे, तो देखिए इसको सिंप्लीफाई करते हुए चलिए, तो देखिए आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए cos theta minus sine theta equal to zero है, तो cos theta equal to sine theta हम बोल सकते हैं, या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं cos theta by sine theta, ठीक है, बोल सकते हैं। तो बराबर में क्या हो जाएगा, वन। अब देखिए, अच्छा और एक चीज़ देखिए, ये मैं कैसे लिख लिखा है यहाँ पे cos theta by sine theta, तो देखिए cos theta minus sine theta, minus sine theta जैसे ही बराबर के उस साइड जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, मतलब कॉस थीटा, ठीक है, इसका तो क्या हो जाता है साइन थीटा, ठीक है। तो उसको मैं बट्टा में लिख सकता था भाग के रूप में, तो cos theta by sine theta मैंने लिखा, तो इसका तो क्या हो जाएगा, वैल्यू वन हो जाएगा। चलिए ठीक है, अब देखिए, अब यहाँ पे आप आ, क्या कर सकते हैं, आपको एक चीज़ पता होना चाहिए कि cos theta by sine theta जो होता है इसका तो क्या होता है, टेन थीटा होता है, ठीक है। Cos theta by sine theta equal to क्या होता है, टेन थीटा होता है। तो टेन थीटा का भी वैल्यू क्या हो जाएगा, one. Tan theta equal to क्या आ गया, देखिए tan theta equal to one आ गया, ठीक है। बस ये तो आपसे पूछा था कि बताइए टेन थीटा का वैल्यू एग्जैक्टली क्या होगा, तो टेन थीटा का वैल्यू क्या होगा, वन। जिस भी ऑप्शन में है टिक कीजिए और आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, यदि tan theta equal to three by four हो तो one minus cos theta by one plus cos theta का मान क्या होगा। देखिए इस तरह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी होता है और बेसिक सा क्वेश्चन भी है ये। इस तरह का क्वेश्चन करने का दो मेथड हो सकता है, आप तो या तो क्या एक सिंपल सा मेथड लगा सकते हैं या फिर आप रिलेशन से भी इसको कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बहुत ही सिंपल सा सॉल्यूशन देता हूँ इसका, जिसकी सहायता से आप क्या कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं या फिर इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, और आप कभी भी भूलेंगे भी नहीं। तो देखिए सबसे पहले तो आपको देखना ये है कि एग्जैक्टली क्या गिवन है। तो गिवन क्या है यहाँ पे, यहाँ पे गिवन जो है वो है टेन थीटा का वैल्यू गिवन है, वो क्या है थ्री बाई फोर आपको बता दिया गया है। दूसरा तो ये, अब क्या कीजिए आप, अब ये कीजिए कि देखिए एक्चुअली में जो टेन थीटा है, ठीक है, वो किसका रिलेशन को दिखाता है, ठीक है, टेन थीटा किसके रिलेशन को दिखाता है। तो अभी तक आपने अगर बेसिक का वीडियो नहीं देखा है trigonometry का, तो अभी जाकर उसको पहले देखिए, उसके बाद ठीक है इस वीडियो को देखिए तो आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा, क्योंकि मैंने वहाँ पे जो रिलेशन है, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज है, उसके रिलेशन है, उसके वैल्यू निकालना सभी का ट्रिक मैंने बताया है बताया है, जिससे आप आसानी से सभी को याद रख सकते हैं। तो जो टेन थीटा होता है वो लंब और कर्ण के बीच, सॉरी लंब और आधार के बीच का रिलेशन को दिखाता है, ठीक है। मैंने लाल कक्का करके ट्रिक बताया है, वहाँ से आप सीख सकते हैं। तो क्या लंब मैं एल से लिखता हूँ और आधार, ठीक है, ठीक है, लंब बट्टा आधार होता है, लंब और आधार के बीच का रिलेशन कौन दिखाता है, टेन थीटा दिखाता है। तो लंब बट्टा आधार, आधार इक्वल टू कितना हो गया, थ्री बाई फोर। तो क्या आप कर्ण बता सकते हैं यहाँ से, ठीक है, तो क्या आप यहाँ से कर्ण बता सकते हैं? तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पे एक क्या करता हूँ, एक त्रिभुज ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या किया, एक त्रिभुज ड्रॉ किया, ठीक है। अब देखिए लंब आपका कितना पता चला, तीन, आधार कितना पता चला, चार। तो अब बताइए कि कर्ण कितना होगा, तो बस पाइथागोरस थ्योरम से पाँच होगा। पाइथागोरस थ्योरम अगर लगाएंगे तो आपका कर्ण कितना मिल जाएगा, पाँच, ठीक है, क्योंकि कर्ण बराबर क्या, रूट अंडर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, जोड़ेंगे पच्चीस, रूट हटाएंगे तो पाँच, तो कर्ण कितना आ गया, पाँच, ठीक है। बस आपका नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन सॉल्व हो चुका। अब आप क्या करेंगे, देखिए किसका वैल्यू निकालने के लिए बोला है, बोला है वन माइनस किसका, कॉस थीटा। तो अब बताइए कॉस जो है वो किसके बीच का रिलेशन को दिखाता है, तो कॉस जो है, ठीक है, कॉस जो है वो दिखाता है आधार और किसका, कर्ण का, आधार और कर्ण का। तो आधार बट्टा कर्ण क्या हो गया, आधार चार है और कर्ण कितना हो गया, पाँच, ठीक है, बट्टा में। फिर एक क्या है, वन प्लस फिर से वही कॉस थीटा मतलब आधार बट्टा कर्ण मतलब चार बट्टा पाँच। इसको आप आगे सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, पाँच एकम पाँच से चार गया तो एक बट्टा पाँच, ठीक है, इधर भाग, अभी कितना, पाँच एकम पाँच और एक चार, नौ बट्टा पाँच, नौ बट्टा पाँच, ठीक है। तो देखिए पाँच से पाँच कैंसिल, बचा क्या, एक बट्टा नौ, किस ऑप्शन में है आपका, बचा क्या, एक बट्टा नौ। जिस भी ऑप्शन में आपको मिले, ठीक है, जिस भी आप ऑप्शन में आपको मिले वहाँ पर टिक कीजिए और आगे बढ़िए, वही अब होगा आपका राइट आंसर वन बाई नाइन। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, बोला है कि cos theta plus sine theta का महत्तम मान होगा, ठीक है। आपसे सबसे ज़्यादा से ज़्यादा एग्जैक्टली वैल्यू आपसे पूछा है sine theta plus cos theta का। इस तरह क्वेश्चन आप करेंगे क्या, तो देखिए हमेशा थीटा का वैल्यू ऑप्शन से रखिए, ठीक है, जो भी ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है, वहीं से थीटा का वैल्यू रख के देखिए और देखिए किस वैल्यू से आपका, ठीक है, कौन सा वैल्यू आप पुट करेंगे जिससे कि क्या हो, उसका जो मान है वो महत्तम, महत्तम मतलब क्या, क्या महत्तम मतलब ही होता है ज़्यादा, तो किससे उसका जो मान है वो ज़्यादा आता है, ठीक है। तो अगर मैं पहला वाला ऑप्शन जैसे दिख रहा है आपको क्या, साइन थर्टी डिग्री, एक तो दिख रहा है क्या, देखिए एक दिख रहा है sine thirty degree, sine thirty degree, तो साइन थर्टी डिग्री और एक तरफ क्या कॉस थर्टी डिग्री। तो देखिए साइन थर्टी डिग्री का वैल्यू जो होगा वो क्या हो जाए one by two plus cos thirty degree का वैल्यू क्या होगा रूट थ्री बाई टू। तो आप जैसे इसको आगे सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो आपका आएगा one point three six six, ये वैल्यू आएगा, ठीक है। अब देखिए अगर आप क्या करते हैं यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे 45 लेते हैं, ठीक है, थीटा का वैल्यू अगर आप 45 लेते हैं, थीटा का वैल्यू, ठीक है, थीटा का वैल्यू कितना 45 लेते हैं तो देखिए क्या आता है। तो साइन 45 इक्वल टू कितना हो जाएगा, मैं डायरेक्ट यहाँ पर कर देता हूँ। साइन 45 का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बाई रूट टू, ठीक है। उसके बाद फिर से कॉस्ट 45, जो कॉस 45 है उसका भी वैल्यू क्या हो जाएगा, वन बाई रूट टू, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करेंगे, आगे सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या जा रहा है, तो आ जाएगा टू बाई रूट टू, और आगे सॉल्व कीजिए तो एग्जैक्टली वैल्यू आएगा two root two, sorry root two, ठीक है। अब रूट टू का वैल्यू तो आप सभी को पता ही होगा, one point four four, sorry one point four one four होता है, ठीक है। क्या होगा, तो वन पॉइंट फोर वन फोर। तो यही वैल्यू जो होगा, अगर थीटा इक्वल टू आप 45 लेते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा value cos theta plus sine theta का मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आई होप ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। ध्यान से देखिए, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अगला क्वेश्चन है, यदि three cot theta equal to four हो तो five sine theta plus three cos theta by five sine theta minus three cos theta का मान क्या होगा, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखें तो प्रीवियस क्वेश्चन ही मैंने अब करवाया, ठीक है। एक इस क्वेश्चन को, इसी तरह का क्वेश्चन को मैंने अभी भी कंप्लीट करवाया है, ठीक है। उसी तरह से इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए मैं आपको हिंट दे देता हूँ, बाकी आपको सॉल्व करना है और इसका आंसर कमेंट में लिखना है कि एग्जैक्टली इसका वैल्यू क्या आएगा। चलिए हिंट क्या है, तो सबसे पहले मैंने जैसे कि बताया था पिछले वाले क्वेश्चन में भी, आपको देखना ये होता है कि गिवन क्या है। तो गिवन यहाँ पर क्या है, three cot theta equal to four दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, three cot theta equal to क्या, फोर गिवन है। तो क्या आप नहीं बोल सकते कॉट थीटा इक्वल टू हो जाएगा फोर बाई थ्री, तो हाँ बोल सकते हैं। नेक्स्ट अब देखिए कॉट थीटा जो होता है वो किसका रिलेशन दिखाता है, किसके बीच के रिलेशन को दिखाता है। तो कॉट थीटा जो होता है वो आधार और लंब के बीच का रिलेशन को दिखाता है, मतलब आधार बट्टा लंब इक्वल टू क्या हो गया, फोर बाई थ्री हो गया, ठीक है। अब देखिए आपको आधार पता चल गया, लंब पता चल गया, कर्ण पता चला क्या आपको नहीं, तो आप क्या कीजिए, अब आप कर्ण निकाल लीजिए, ठीक है। आप क्या कर लीजिए, कर्ण को निकाल लीजिए। तो बताइए कर्ण कितना हो जाएगा, जब आपको पता चल गया कि क्या आधार कितना है, देखिए आधार है फोर, ठीक है, लंब कितना चला तीन, ठीक है। तो ये जो कर्ण है वो क्या हो जाएगा, पाइथागोरस थ्योरम से निकालिए, कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। बस यही था हिंट, आ, आ, बाकी का जो है वो आपको सॉल्व करना है, ठीक है। बस कुछ नहीं, वैल्यू पुट कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे five sine theta plus three cos theta by five sine theta minus three cos theta, ठीक है, उसका वैल्यू रखिए, पहले रिलेशन निकालिए फिर वैल्यू रखिए और देखिए आंसर आपका आ जाएगा। आई होप आप खुद कर लेंगे। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है।
देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, tan thirty five degree into tan fifty five degree equal to sine A हो तो कोण ए का मान कितना होगा, मतलब एग्जैक्टली कोण ए कितने डिग्री का होगा आपसे ये पूछा है। तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। आपको करना क्या होता है, बस जो न्यून कोण से रिलेटेड जो identities है, जैसे 90 माइनस थीटा वाला, उसको अगर याद रखें तो आपका हो जाएगा। देखिए मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे आपको दिया हुआ क्या है, इसको सॉल्व कीजिए तो क्या मिलेगा, टेन कितना 35 डिग्री इंटू, देखिए उसके बाद क्या दिया हुआ है टेन फिफ्टी फाइव डिग्री, तो आप लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस नाइन्टी माइनस कितना थर्टी फाइव, ठीक है, इक्वल टू क्या है यहाँ पे साइन ए, ठीक है, साइन ए। अब आगे देखिए, अब आप इसको लिख सकते हैं tan thirty five degree into tan ninety minus theta equal to क्या होता है, आपको पता होना चाहिए कॉट थीटा, यानी कॉट थर्टी फाइव हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए अगर हम वन बाई टेन करें, मतलब टेन का रेसिप्रोकल लिखें तो वो कॉट के बराबर हो जाएगा, तो बस वही चीज़ यहाँ पर भी यूज़ कीजिए तो हो जाएगा टेन थर्टी फाइव इंटू, अच्छा ये डिग्री में है सब, इंटू वन बाई क्या हो जाएगा इधर टेन थर्टी फाइव, तो देखिए tan thirty five tan thirty five इधर कैंसिल हो गया। अच्छा यहाँ पर बराबर में साइन ए तो था और इधर भी साइन ए, ठीक है। तो देखिए अब tan thirty five tan thirty five जब कैंसिल हुआ तो आपके पास बचा क्या वन, तो एग्जैक्टली कितना हो गया, देखिए मैं इसको, अच्छा मैं इसको इधर ही लिख देता हूँ, ठीक है। तो देखिए साइन ए इक्वल टू कितना आ गया, साइन ए इक्वल टू आया आपका वन, ठीक है, sine A equal to exactly कितना आया वन। तो अब बताइए sine A equal to one आया, मतलब थीटा कितना होगा यहाँ पे, ए का एग्जैक्टली वैल्यू कितना होना चाहिए जिससे कि वैल्यू वन हो, तो बस आपको पता होना चाहिए कितना होना चाहिए नाइन्टी, कितना होना चाहिए नाइन्टी डिग्री, ठीक है। अगर A equal to ninety degree आप लेंगे तभी साइन ए इक्वल टू कितना होगा वन होगा, ठीक है। तो कोण ए का वैल्यू कितना हो जाएगा नाइन्टी डिग्री, ठीक है। आप आई होप आपको समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या पूछा है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला है कि टेन थीटा तथा कॉट थीटा का मान होगा, टेन थीटा तथा कॉट थीटा का मान होगा। तो देखिए कॉट थीटा हो या टेन थीटा हो, ठीक है, उसका जो मान कितना हो सकता है, हमेशा याद रखिए। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ यहाँ पे, जो टेन थीटा है, ठीक है, और, और कितना जो कॉट थीटा है, ठीक है, इसका मान कितना हो सकता है, माइनस इन्फिनाइट से लेकर कितना इन्फिनाइट तक ही हो सकता है, ठीक है। तो जी भी, जिस भी ऑप्शन में आपको मिले उसको टिक कीजिए और आगे बढ़िए बस। लेकिन इसको आप याद रखिए कि टेन थीटा और कॉट थीटा का वैल्यू क्या हो सकता है, माइनस इन्फिनाइट से लेकर इन्फिनाइट तक, ठीक है। तो देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है, बोला है sine x plus cos x, ठीक है, इसका मान क्या होगा।
तो हमेशा याद रखिए, मैं आपको सिंपल से कॉन्सेप्ट बताता हूँ, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को आप हमेशा दिमाग में रखिए, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। देखिए क्या होता है कि जब भी आपसे पूछे कि A sine theta plus B cos theta, ठीक है, का अगर अधिक से अधिकतम मान, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मान पूछे, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अधिकतम मान अगर आपसे पूछे तो हमेशा याद रखिए कि वो क्या होगा, वो होगा प्लस में रूट अंडर ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। अगर कम से कम बोले तो, अगर कम से कम बोले तो बस माइनस में रूट अंडर ए स्क्वायर, ठीक है, प्लस बी स्क्वायर। आप हमेशा इसको नोट डाउन करके रखिए, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। आपसे क्या पूछा है कि बताइए sine x plus cos x, देखिए दोनों तरफ ही क्या है, सेम है। आपसे क्या पूछा है कि साइन एक्स, ठीक है, प्लस कॉस एक्स का मान क्या होगा। तो देखिए दोनों तरफ सेम है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर होगा plus minus root under A का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। तो आप यहाँ पर ए और बी इक्वल टू वन ले सकते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर होगा प्लस माइनस, ठीक है, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो आपका मिलेगा ग्रेटर देन और इक्वल्स टू क्या होगा, two, sorry root under two, ठीक है, ये होगा sine x plus cos x का वैल्यू, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये सभी सभी क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। बाकी के जो भी क्वेश्चंस बच रहे हैं, ठीक है, उसको मैं दो से तीन पार्ट में टोटली खत्म कर दूंगा। उसके बाद एक भी क्वेश्चन आपका कभी भी कोई भी एग्जाम्स में नहीं छूटेगा, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू, पढ़ते रहिए और सीखते रहिए।